नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। कैसे हो आप सब लोग? तुम्हारा भाई भी बिल्कुल मस्त है, एकदम बढ़िया है। लेकिन जब भी ये सुनते हैं ना कैसे हो तुम लोग, जब भी कोई भी सुनता है भाई कैसे हो, लोगों को अपनी परेशानी एकदम सामने नजर आ जाती है। भाई ज़िंदगी में बहुत सारी परेशानी है, बहुत सारी टेंशन है, तो लोग एकदम वहीं पहुंच जाते हैं, लेकिन फिर भी मजबूरी में बोल देते हैं ठीक है भाई। लेकिन आज हम बात करेंगे और तुमसे ऐसे व्यक्ति के बारे में, ऐसी महिला से मिलवाऊंगा मैं आज तुम्हें, जिसने इतनी बड़ी परेशानी ज़िंदगी को कैसे जिया जाए, उसके बावजूद भी उसने अपने रहन सहन को, अपनी ज़िंदगी को कैसे सहज बना लिया और कैसे विषम परिस्थितियों में, मतलब विपरीत परिस्थितियों में भी उसने जीना सीखा है। ऐसी हमारी एक बहन है, मैं उससे आपको अभी मिलवाता हूँ। इनका नाम है संध्या मारवी, ये मध्य प्रदेश की रहने वाली है, उम्र इनकी तीस साल है। ये भारत की पहली खुली महिला है भाई, जिसकी मतलब परिस्थितियां जीने की एकदम इतनी कठिन थी कि इनके पति का देहांत हो गया, स्वर्गवास हो गया। इनके तीन बच्चे हैं और अपने बच्चों की पढ़ाई लिखाई, लालन पालन इस तरह से वो कर रही हैं। मैं आपको बता दूं कि ये मध्य प्रदेश की रहने वाली है और ये कटनी जंक्शन जंक्शन से कटनी जंक्शन से लगभग रोज़ पैंतालीस किलोमीटर चलती है। ये कुली का काम करती हैं और अपने कंधे पर सामान उठाती हैं, सर पर अपना सामान बोझा उठाती हैं, लेकिन इन्होंने ज़िंदगी से हार नहीं मानी और इतना सब कुछ होने के बाद भी ये अपना परिवार का, अपने बच्चों का लालन पालन बड़े अच्छे से कर रही हैं, देखभाल अच्छे से कर रही हैं। हैट्स ऑफ ऐसी महिला को कि जिन्होंने ऐसी परिस्थितियों में भी हार नहीं मानी और अपनी ज़िंदगी को एक सहज बना लिया है, जीने के तरीके को जिस तरीके से उन्होंने जिया है, हैट्स ऑफ है भाई। कितनी भी परिस्थितियां खराब हों, आप ये एक बड़ा उदाहरण है इस महिला का कि परिस्थितियां जैसी भी हों, आप सर्वाइव करो, संघर्ष करो, तो ज़िंदगी आसान बनी जाती है। और ये संध्या मारवी चालीस कुलियों के बीच में अकेली एक महिला है जो पुरुषों के साथ में अकेली ऐसी कुली है जो एक महिला है, तो इसकी हिम्मत को भी हैट्स ऑफ है भाई। और ये हम सब के लिए इंस्पिरेशन है, एक उदाहरण है बहुत बड़ा कि ज़िंदगी से कभी हार नहीं माननी चाहिए, इस परिस्थितियाँ जैसी भी हों उसे जीना चाहिए। चलिए फिर मिलते हैं एक अच्छी वीडियोस के साथ में। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ, आ रही है तो आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें। तुम्हारा भाई भी स्वस्थ है, मस्त है। आशा करता हूँ आप सब लोग भी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। जय हिंद।